टेसिलेशन का मतलब है टाइस बिछाना एक ही तरह के नमूने को बार-बार रखकर एक चप्टे हिस्से को बिछाना अब आप एक 8 सेंटीमिटर का मुरब्ब ले इसमें दो लाइन बनाए और इनको काटें काटने के बाद ये घर की तरह नजर आएगा इसके बाद में दोनों मुसलस जैसे टुकडे को उपर की तरह रखकर बिली के मुझ ऐसा बना ले ये बिली के कान बन जाएंगे इनको आप टेप से चस्पा कर ले इसके बाद में और एक मुसलस काटें और इस मुसलस को निकाल कर आप परिंदे की चोंच की जगा बिठा जिए और इसको भी टेप से चस्पा कर दीजे अब ये बन गया आपका एक परिंदे का सांचा इसके बाद में आप नीला मोटा कागज ले काटशीट ले इस पर सांचे को रखे और बहुत सारे परिंदे बनाएं तैस्सिलेशन का मतलब ही ये है कि एक ही तरह का नमूना ले और इस से एक चप्टे हिस्से को पूरा मुकमल करे अब ये बन गया आपका दूसरा परिंदा और ये रहा आपका तीसरा परिंदा अब परिंदों की आउटलाइन बनाने के बाद आप इस मोटी कार्चीट को काट कर परिंदों को अलग-अलग कर ले मुक्तलिफ रंगों के कागज इस्तेमाल करें और खुब सारे रंग भी रंगे परिंदे बनाएं इनकी आँखे बनाएं जिससे इनमें जान आ जाएं अब आप आपके पास पूरा जुन हो गया है परिंदों का परिंदों को आप करीब रखकर सजा सकते हैं बिलकुल टाइल्स जैसे ये एक दूसरे में नजब हो जाते हैं कितना खूबसूरत नमूना हैं कितना बहतरीन डिजाइंग हैं ये बहुत ही सजावटी फन हैं